क्याराम दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग पहाडी का लारभी में आपका स्वागत है तो जैसे कि आप सभी को पता है मैं पहुच चुके हूँ दून देरा धून यानि की अपने दीदी के घर तो पहले तो आप आज यहां का मौसम देख लीजिए तो देखे दोस्तों आज देरा धून का जो मौसम है वो बहुत ही सुन्दर और बहुत ही प्यारा मौसम हो रखा है आज तो मेरी दीदी के घर से कुछ इस तरीके से देरा धून दिखता है और बहुत ही सुन्दर प्यारा मौसम हो रखा है ऐसे मौसम में मैं और साहिल जा रहे हैं घूमने के लिए दैरादुन में हम कहां कहां गूमने जाते हैं ये तो मुझे भी नहीं बता क्योंकि वो मेरे को लेके जाएगा आज पूरा दैरादुन वो गुमाएगा तो वीडियो में बने रहें बहुत मज़ा आने वाला है तो चलिए चलते हैं और मैं फटाफट से पहले तयार हो जाती हूँ फिर चलते हैं घूमने के लिए तो दोस्तो हम लोग तयार हो चुके हैं और अब हम निकल रहे हैं अपने सफर की तरफ तो वीडियो में बने रहें जिजा जी, दीदी और साहिल और ये है प्यारा चा सिया दोस्तों देराधुन में सबसे पहले हम एक ऐसी जगह घूमने आये हैं जो कि भारत की पहली एक ऐसी मंदिर है जहां पर पैसे दान नहीं किया जाते है पैसे चड़ावा नहीं किया जाता है जिया अपने सही सुना, वहां पर पैसे नहीं चड़ाए जाते ना ही वहां पर पर्षाथ चड़ाए जाता है शिवाय फूल के पहां पर पूल चड़ाए जाते है और उस मंदिर के लोगों के जिन्होंने भी मंदिर को बनाया, उनका कहना है कि भगबान जी हमें पैसे देते हैं, हमें उनको देने की जरूरत नहीं है, हो तो सब को देते हैं, तो चलिए और मैं दिखाती हूं यहां से बंदिर कितनी सुन्दर दिखता है, चलिए मेरे साथ, तो यह है वो मंदिर, सिब मंदिर, और भकतो का यहां पर भूत आना जाना ल कर दोने कुरूए और इंवार दो enact का ऑप मेरे साही है तो पर यां पर तो मैंने तो कि यहां और हमारे भोले नात संकर जी के दर्शन करिए तो चलिए यहां पर दोस्तों भक्तों का आना जाना लगा रहता है और जैसे कि मैंने आप सभी को पहले भी बताया अपने वीडियो में कि यहां पर पैसे चाड़ाना मना है जो कि आप लोगों को दिख रहा होगा बड़े हुआ है कि पैसे चाड़ाना मना है और यहां पर लोग सभी जल अर्पित कर रहे थे बोले नात जी को तो हमने सोचा हम भी मंदिर में जा रखे हैं तो हम भी सिबलिंग में जल अर्पित करें तो साहिल ने कल लिया था और फिर उसके बाद मेरी बारी आई तो फिर मैंने भी जल अर्पित किया और दोस्तों वीडियो को लाइक शियर कमेंट जरूर करें कमेंट में हर हर महादेब सभी लिखें और वीडियो को जितना हो सके उतना शियर करें और अगर आप दैरदून में हो या दैरदून जा रहे हो तो इस मंदिर में जरूर जाए यहां पर जाकर आ मंदिर के दर्शन करते हैं हमारे भूले नाजी के दर्शन करते हैं तो दोस्तों यहां पर कुछ इस तरीके से भूले नाजी की मूर्थी इस्तापित है और साथ में ही यहां पर अंकल जी परशाद दे रहे थे सबको तो हम लोग जा रहे थे दर्शन कर रहे थे और वो हमें परशाद दे रहे थे तो बहुत अच्छा लगा यहां पर आकर और पासी में यहां पर एक मार्केट है जो कि मैंने ऐसे सुना कि काफे लोगों ने बताया कि बहुत ही रीजनेवल प्राइज है यहां पर मेरे हिसाब से ऐसा कुछ नहीं है थोड़ा सा कॉसली है पर आप यहां पर आओ तो जरूर कुछ न कुछ खरीदना और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रहे तो जल्दी से वीडियो को लाइक शियर और कमेंट कर दीजिए तो दोस्तो हमने भगवान शिप के दर्शन कर लिए है आशा करती हूँ आप सभी ने भगवान शिप के दर्शन कर लिए होंगे तो चलिए चलते हैं देरादून के फेमस मैगी पॉइंट में और दोस्तो आने वाले व्लॉक्स मिस मत करिए क्योंकि हम लोग घूमने वाले हैं पूरे देरदून देरदून में कहां कहां घूमते हैं ये देखने के लिए आप जल्दी से चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और जल्दी से कमेंट कर दीजिए आपको ये वीडियो कैसे लगी तो मैं मिलू झाल झाल झाल